के बारे में आज हम चर्चा करेंगे और ये जानने का प्रयास करेंगे कि किन अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार के अंतर्गत उत्तर प्रदेश राज्य की अवस्थिति है। उत्तर प्रदेश राज्य की लंबाई कितनी है, चौड़ाई कितनी है, उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल कितना है, इन सब चीज़ों के बारे में आज हम चर्चा करेंगे। आइए पहले ये जानें कि उत्तर प्रदेश राज्य की अवस्थिति किन अक्षांशों और देशांतरों के बीच में है। तो उत्तर प्रदेश के मानचित्र को देखने से ये स्पष्ट होता है कि उत्तर प्रदेश राज्य का अक्षांशीय विस्तार 23 डिग्री बावन मिनट उत्तरी अक्षांश से 30 डिग्री 24 मिनट उत्तरी अक्षांशों के बीच में है। इसी प्रकार जहाँ तक उत्तर प्रदेश राज्य के देशांतरीय विस्तार का प्रश्न है, इसका विस्तार 77 डिग्री 5 मिनट पूर्वी देशांतर से चौरासी डिग्री 38 मिनट पूर्वी देशांतर के मध्य है। आइए अब इस बात की चर्चा करें कि उत्तर प्रदेश राज्य की लंबाई कितनी है। उत्तर प्रदेश राज्य के मानचित्र को यदि हम देखें तो पूरब से पश्चिम दिशा में इसकी कुल लंबाई 650 किलोमीटर है। इसी प्रकार जब हम उत्तर से दक्षिण दिशा में उत्तर प्रदेश राज्य की चौड़ाई के बारे में देखें तो उत्तर प्रदेश राज्य की कुल चौड़ाई 240 किलोमीटर है। ये तो हो गई लंबाई और चौड़ाई अपने प्रदेश की। और अक्सर आप लोगों ने ये अपने बड़ों से, बुजुर्गों से या फिर अपने अभिभावकों से ये जरूर सुना होगा कि उत्तर प्रदेश राज्य का क्षेत्रफल कितना है, उत्तर प्रदेश राज्य का क्या स्थान है भारत के अन्य राज्यों की तुलना में, यदि क्षेत्रफल के दृष्टिकोण को देखा जाए तो। तो उत्तर प्रदेश राज्य का जो कुल क्षेत्रफल है वो दो लाख चालीस हजार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर है। ये जो उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल है ये पूरे जो भारत का क्षेत्रफल है, जो भारत का क्षेत्रफल बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है, उसका केवल सात दशमलव तीन तीन प्रतिशत भाग ही उत्तर प्रदेश राज्य का क्षेत्रफल है। और जब हम उत्तर प्रदेश राज्य का एक राजनीतिक मैप देखते हैं, राजनीतिक मानचित्र, तो इसमें ये देखिए, ये स्पष्ट दिख रहा है कि प्रदेश में कुल वर्तमान में 75 जिले हैं और प्रदेश में जो कुल मंडलों की संख्या है वो 18 मंडल हैं। आइए अब हम चर्चा करते हैं कि उत्तर प्रदेश का प्राकृतिक विभाग कौन-कौन से हैं। तो उत्तर प्रदेश राज्य का जो प्राकृतिक विभागों का विभाजन किया गया है वो उत्तर प्रदेश के प्राकृतिक मानचित्र को देखने से स्पष्ट हो रहा है कि उत्तर प्रदेश को तीन प्राकृतिक विभागों में विभाजित किया गया है। पहला भाभर एवं तराई क्षेत्र, दूसरा मध्य का मैदानी क्षेत्र और तीसरा दक्षिण भाग में स्थित पहाड़ और पठार। तो ये जो तीन प्राकृतिक विभाग हैं, इनकी कुछ प्रमुख विशेषताओं की चर्चा कर लेते हैं। पहले उत्तर प्रदेश के जो प्राकृतिक विभाग हैं उनमें भाबर एवं तराई क्षेत्र की चर्चा करें तो मानचित्र को देखने से स्पष्ट है कि जो पश्चिम में सहारनपुर जनपद से लेकर पूरब में कुशीनगर तक एक पतली पट्टी के रूप में यह क्षेत्र फैला हुआ है। इसकी पश्चिम भाग में चौड़ाई लगभग 34 किलोमीटर है, जो धीरे-धीरे पूरब दिशा में बढ़ने पर वो कम होती चली जाती है। इन इस क्षेत्र की विशेषता ये है कि या इन क्षेत्र के वनों को साफ करके उसे उपजाऊ कृषि भूमि में विस्तारित किया गया है। ये उत्तर प्रदेश के ऐसे क्षेत्र हैं जहां पर धान, गेहूं और गन्ना की रिकॉर्ड पैदावार की जाती है। आइए अब हम उत्तर प्रदेश के दूसरे प्राकृतिक विभाग पर चर्चा करें। मध्य का जो मैदानी क्षेत्र है यह बहुत ही उपजाऊ क्षेत्र है। यहाँ पर गंगा यमुना का नदियों द्वारा जो लाई गई अपनी मिट्टी है उपजाऊ, उसका बहुत ही सकारात्मक असर पड़ता है इस क्षेत्र के लिए, उसकी आर्थिक गतिविधियों के लिए। तो <clears throat> इस प्रदेश की जो मुख्य विशेषता है कि गंगा यमुना और उसकी सहायक नदियों द्वारा जो जलोढ़ मिट्टी अपने साथ बहा करके लाई जाती है, उसका यहाँ पर बहुत अधिक विस्तार है। इस क्षेत्र में जो प्रवाहित होने वाली प्रमुख नदियां हैं वो गंगा, यमुना, रामगंगा, शारदा, घाघरा, राप्ती, गोमती जैसी नदियां हैं। ये नदियां उत्तर के पर्वतीय क्षेत्र से ये निकल करके आती हैं, जबकि जो दक्षिणी दक्षिण के पठारी क्षेत्र से निकल करके आने वाली नदियां भी अपना जल इस क्षेत्र को प्रदान करती हैं, जिनमें चंबल, केन, बेतवा, रिहंद, सोन इत्यादि नदियां शामिल हैं। ये तो हो गई मध्य का जो मैदानी क्षेत्र है उत्तर प्रदेश का, उस प्राकृतिक विभाग की चर्चा। आइए अब हम तीसरे और अंतिम दक्षिण के पठार व पहाड़ी प्रदेश की चर्चा करें। यह उत्तर प्रदेश के पूरी तरह से जो दक्षिणी भाग है उत्तर प्रदेश का, उस क्षेत्र में ये इसका विस्तार है। और इस प्रदेश का जो विस्तार है उसमें झांसी, जालौन, ललितपुर, हमीरपुर, बांदा, चित्रकूट और इलाहाबाद जनपद का जो दक्षिणी भाग है और गंगा का जो दक्षिण का जो मिर्जापुर क्षेत्र है, चंदौली जनपद की जो चकिया तहसील है, सोनभद्र जनपद, ये सब इसी भाग में अवस्थित हैं।
आइए अब प्रदेश की जलवायु और कुछ ऋतुओं पर चर्चा करें। यद्यपि पूरे भारत वर्ष में चूँकि उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु पाई जाती है तो हमारा उत्तर प्रदेश जो है वो भारत का ही एक राज्य है तो स्वाभाविक सी बात है कि यहाँ पर भी मानसूनी जलवायु का ही प्रभाव रहता है। यहाँ पर भी सामान्यतः तीन ऋतुएँ, ग्रीष्म ग्रीष्म ऋतु, वर्षा ऋतु एवं शीत ऋतु पाई जाती है। उत्तर प्रदेश राज्य की जो वर्षा संबंधी जो तथ्य हैं, उसको देखते हुए यह स्पष्ट है कि सबसे अधिक वर्षा उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जनपद में होती है और सबसे कम वर्षा उत्तर प्रदेश के मथुरा ज़िले में अंकित की जाती है। उत्तर प्रदेश में भी मार्च से जून तक ग्रीष्म ऋतु होती है और इस समय जो पूरे के पूरे उत्तर प्रदेश में तेज धूल भरी गर्म हवाएँ चलती हैं, जिसे स्थानीय भाषा में लू कहा जाता है। और इसके बाद मध्य जून से लेकर के मध्य सितंबर तक प्रदेश में वर्षा ऋतु होती है और जिसमें बंगाल की खाड़ी की तरफ़ से जो मानसूनी हवाएँ चलती हैं, उसका काफ़ी असर होता है। और शीत ऋतु प्रदेश में नवंबर से फरवरी माह के बीच होती है, कड़ाके की सर्दी पड़ती है इस समय। और इस समय इसके अतिरिक्त प्रदेश की जो मृदा और वनस्पतियाँ हैं, उनमें भाभर और तराई ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ पर अत्यधिक जल का, जैसे कहते नहीं कि जल का पूरा का पूरा लॉगिंग, वाटर लॉगिंग हो जाती है उस क्षेत्रों में, और उस क्षेत्रों में कंकड़ पत्थर अधिक होते हैं और जिसके कारण से वहाँ पर कृषि कार्य इतना आसान नहीं होता है। ये ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ पर वन और झाड़ियाँ पाई जाती हैं, दलदली भूमि होती है, नमी अधिक होती है और इन क्षेत्रों में जो उपजाऊ मिट्टी होती है उसमें गन्ना और धान की सबसे अधिक पैदावार की जाती है। ये जो भाबर और तराई का क्षेत्र है, इस क्षेत्र में उष्णकटिबंधीय नम पर्णपाती वन पाए जाते हैं। पर्णपाती वन का तात्पर्य ये हुआ कि किसी मौसम विशेष में जब जल की कमी हो जाती है तो वृक्ष अपनी पानी की कमी को बचाने के लिए कि उनके अंदर से जो वाटर का जो वाष्पीकरण हो जाता है, उससे बचने के लिए ये लोग अपने पत्तों को किसी विशेष मौसम में गिरा देते हैं, इसलिए इनको पर्णपाती वन भी कहा जाता है। ऐसे वन जो उत्तर प्रदेश के इस भाग में पाए जाते हैं उनमें साल, गूलर, पलाश, बेर, इमली, शीशम जैसे वृक्ष प्रमुख रूप से उल्लेखनीय हैं। उत्तर प्रदेश का जो मध्य का मैदानी भाग है, इस प्रदेश में भी उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वनों की प्रचुरता पाई जाती है। ये क्षेत्र ऐसे हैं जहाँ पर वनों को साफ करके कृषि भूमि का विस्तार किया जा रहा है।
और दक्षिण का जो पठारी भाग है, इस प्रदेश की जो मृदा है उसको पठारी भाग की मृदा भी कहते हैं। इस प्रदेश की जो पठारी मृदा है, उस मृदा की मुख्य विशेषता ये है कि ये मिट्टी लाल रंग की होती है। लाल रंग की मिट्टी यहाँ पर जो पाई जाती है, इसको क्षेत्रीय भाषा में यहाँ पर लाल भी मिट्टी मिलती है, काली भी मिलती है। तो जो काली मिट्टी के समान जो मिलती है उसे मार मिट्टी के नाम से भी जाना जाता है।